तो very very good afternoon student, very very good afternoon. तो काफ़ी बच्चों का ये था कि सर हमारे income tax में क्या-क्या चेंजेस हैं, और इस वजह से उनका, क्योंकि अभी मैं समझ पा रहा हूँ जितने भी du के बच्चे हैं, अभी रिसेंटली आपका सेमेस्टर 5 का एग्ज़ाम है, है ना, सेमेस्टर 5 का एग्ज़ाम है, और ऑलरेडी आप सेमेस्टर 5 में कुछ चैप्टर्स हैं प्रैक्टिकल जो कि कर रहे हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट है या फिर इकोनॉमिक्स है या बिजनेस स्टैट्स है, काफ़ी सारे सब्जेक्ट हैं। यानी आपके पास सबसे बड़ा चैलेंज है एक तो सेमेस्टर 5 को क्रैक करना, क्योंकि सेमेस्टर 5 में अगर आपके मार्क्स कुछ भी ऊपर नीचे होता है तो एक साल पूरा खराब होता है। प्लस काफ़ी बच्चों का ये कहना है कि सर सेमेस्टर 3 के अंदर ना हमारी जो income tax में ई आर आई हुई है, income tax में मैं ई आर की बात कर रहा हूँ, तो उसके अंदर क्या चेंजेस है, कैसे पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, वो टेंशन है, क्योंकि वो भी क्लियर करना मैंडेटरी है आपको दोनों। तो बच्चे थोड़े से स्टूडेंट जैसे आप सभी थोड़े से कॉन्शियस कह लेते हैं या फिर चिंता कह लेते हैं या परेशान कह लेते हैं हो, इस परेशानी को दूर करने के लिए सिर्फ मैंने अभी एकदम से बच्चे कह रहे थे कि सर पता नहीं चल रहा है क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, तो उसके लिए मैं पूरा वन टू वन सारी चीज़ें डिस्कस कर लूँगा ताकि आपके जो टेंशन है वो थोड़ी कम हो पाए, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से सर ई आर इंटरनल होगा, हाँ बिल्कुल, सेमेस्टर 3 वालों का ई आर का भी इंटरनल हो रहा है। आ, जो बच्चे आ, रेगुलर वालों का तो पता है, बाकी sol वालों का मैं कंफर्म नहीं कह सकता, ठीक है। तो देखिए आपका मैं पहले सिलेबस थोड़ा सा बता दूं कि क्या-क्या सिलेबस है अगर मैं income tax की बात कर रहा हूं, ठीक है ना। अगर हम बात कर रहे हैं सिर्फ income tax की, तो सर जिस जिस चैप्टर में चेंजेस है वो चैप्टर मैं बताता जाऊंगा और क्या चेंजेस है वो भी बता दूंगा ताकि आप हो जाओ कि सर ये तो नॉमिनल सा है। तो सबसे पहले आपका है इंट्रोडक्शन। सर इंट्रोडक्शन क्या है, जिसके अंदर आपने पर्सन पढ़ा हुआ है, जैसे कि 7 पर्सन होते हैं, इंडिविजुअल, एच यू एफ, ये सारी चीजें पढ़ी हुई है, या फिर एच यू एफ, और इसके साथ साथ यहाँ पे स्लैब रेट है। तो पहला हमारा जो चैप्टर है ना, ये यहाँ खत्म होता है हमारा पहला चैप्टर। इसके अंदर इसी के बारे में है, असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर, ये सारी चीजें। तो मैं कहना चाहूंगा इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है आपके सिलेबस में। एक बात आप समझिएगा, कई बच्चे ना, आ, यूट्यूब पे जो होता है ना वो न्यू क्लासेस देख लेते हैं, फिर उससे मैच करने की कोशिश करते हैं। तो मैं बताऊं कि हमारे पास जो मैं बुक बताऊं आपके, जो बुक एप्लीकेबल होगा, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे यही बुक लेते हैं, जो बुक है आपका 2023, अगर आपको विजुअल हो रहा हो तो अगस्त एडिशन 2023। अभी हमारा है ना तेईस हमारा फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा, वो अगले साल होगा। हमें बाईस फाइनेंस एक्ट पढ़ना है जो कि तेईस में, यानी हम एक साल पुराना पढ़ते हैं हमेशा, याद रखिएगा। आपने पिछले साल जो पढ़ा था वो इक्कीस था हमारा फाइनेंस एक्ट, असेसमेंट ईयर बाईस तेईस था, ठीक है। अब असेसमेंट ईयर आपका तेईस चौबीस हो जाएगा और आपका इक्कीस बाईस हो जाएगा, बाईस तेईस आपका हो जाएगा प्रीवियस ईयर। तो बाईस तेईस के अंदर गवर्नमेंट ने इनमें कोई कोई चेंजेस नहीं किया है। और यूट्यूब पे जो आप वीडियो देखते हैं या फिर गूगल करेंगे तो डेफिनेटली कंफ्यूज होंगे। हम एक साल पुराने सिलेबस पे जा रहे हैं। अगर आप किसी चीज को भी सर्च करते हैं अपने ऑथेंटिकेशन के लिए तो आपने देखना है फाइनेंस एक्ट एक्ट दो हज़ार तेईस, सॉरी दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस, ठीक है ना, दो हज़ार बाईस। और उसके साथ साथ देखा जाए तो असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस देख लीजिए आप, ये देखना है आपने, ठीक है। तो उसके हिसाब से थोड़ा पीछे चलता है du. और काफ़ी जो आपके ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट मिलता है बच्चों को, मैं क्लियर कर देता हूँ, वो सीए के होते हैं या सीएस के होते हैं, तो उनका हम जो अगर उनका स्लैब रेट अगर आप ये देखोगे तो वो स्लैब रेट हमारे सिलेबस का हिस्सा ही नहीं है। तो उस चीज़ को चिंता छोड़ दो कि सर ये वाला तो आप ये बता रहे हो और ये दूसरा बता रहे हो, ठीक है। तो सर इसके अंदर इंडिविजुअल एच यू एफ यहाँ थोड़ा सा चेंज आया हुआ है। चेंज आया हुआ है वो जो कि सिलेबस का पार्ट ही नहीं था। क्या चेंज आया हुआ है सर हमारा यहाँ पे, हमारा इसके बाद जैसे कि टैक्स रेट होता था स्लैब रेट में, यहाँ पे हमारा एक सेस लगता था, सेस कह रहा हूं या फिर मैं कह लूं सरचार्ज, इसमें चेंजेस है और ये हमारे सिलेबस में आज तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया, तो आप इसकी चिंता तो छोड़ दें। तो सर पहले चैप्टर में इंट्रोडक्शन में कोई चेंज नहीं है आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग, ठीक है। नंबर दो पे हमारा चैप्टर है सर, कौन सा चैप्टर है सर दो पे आपका है, दो पे residential status. Residential status sir इसमें कोई भी चेंज नहीं है, नो चेंज, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना, जो आपके पास वीडियो अवेलेबल है उसमें सारे क्वेश्चंस टेन ईयर के कराए हुए हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट उन्हीं की आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। नंबर तीन पे चैप्टर कौन सा है sir, house property, income from house property. Sir इसमें क्या चेंजेस है, अगेन मैं कहना चाहूंगा नो चेंज, ठीक है। नंबर चार पे है हमारा सर सैलरी। सैलरी सर इसमें चेंज है क्या? जी हाँ, इसमें सिर्फ एक पॉइंट चेंज है, एक पॉइंट, वो भी मैं मान के चलूं कि एग्जाम में पूछा ही नहीं जाएगा आपके। जो कोविड के टाइम पे, इसको मैं अलग से क्वेश्चन बना के करा दूँगा, जो कोविड के टाइम पे, कोविड के टाइम पे जो हम परक्विजिट्स मिले थे, सैलरी जिन बच्चों ने करा, अगर आपने कर रखा हो सैलरी तो आपको थोड़ा सा याद होगा कि इसके अंदर एक होता है हमारा अलाउंसेस और एक होता है हमारा परक्विजिट्स। तो परक्विजिट्स में जैसे हॉस्पिटल बेनिफिट है तो उसमें कोविड के टाइम पे मिला करता था। तो कोविड नाइनटीन के टाइम पे अगर कोई भी फैसिलिटी एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाता है। बस ये चेंज था और कुछ इसमें पैरामीटर्स है जो कि मुझे लिखवा देना है, ठीक है ना। तो सैलरी भी अगर आप कर रहे हो तो कोई चेंज नहीं है। और सैलरी में स्लैब रेट लगता है तो स्लैब रेट ऑलरेडी मैंने कह दिया कि इसमें चेंज नहीं है, सिर्फ इसमें सरचार्ज वाला हिस्सा चेंज है। और सरचार्ज हमेशा लगता है पचास लाख की से ऊपर इनकम अगर आपकी है साल की तब लगता है। और अभी तक आपने जितने क्वेश्चन देखे होंगे पंद्रह बीस लाख इनकम तक के ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पचास लाख से ऊपर का तो आता ही नहीं है। तो बस इसमें ये चेंज है, मैंने लिख दिया। नंबर पांच पे हमारा है कैपिटल गेन। तो सर कैपिटल गेन में कोई चेंजेस है क्या? तो मेरा जवाब है सर नो चेंज। du के हिसाब से बोल रहा हूं मैं, कैपिटल गेन में कोई चेंजेस नहीं है। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सरचार्ज वाला पॉइंट जो चेंज बोल रहा हूं ना वो यहां कनेक्टेड है, जो कि आपके du के हिसाब से कोई चेंज नहीं है। जो कराया गया आपको प्रॉपर उसी तरीके से स्टडी करना है। नंबर छह पे आपका चैप्टर आता है sir other source, sorry PGBP, PGBP number छह पे आ जाता है हमारा। इसमें थोड़े बहुत चेंजेस है, उसको मुझे करवाने की जरूरत है। इसमें थोड़े बहुत चेंज, थोड़े बहुत भी क्या, एक दो amendment सेक्शंस हैं, बाकी बेसिक कॉन्सेप्ट वही रहेगा कि किस तरीके से आप बनाएंगे इनकम स्टेटमेंट को या एनपीओ का जो भी है, किस तरीके से तैयार करेंगे टैक्स, सारी चीजें वही है। डेप्रीशिएशन वाले में कोई चेंज नहीं है, सेक्शन बत्तीस जो था हमारा या फिर फोर्टी फोर ए डी, जितने भी सेक्शन है कोई ज्यादा बदलाव नहीं है। हाँ, नेक्स्ट ईयर जो बच्चे पढ़ेंगे ना उसमें काफी सारी चेंजेस आ जाएगी, ठीक है ना, अभी आपके लिए नहीं है। सातवें नंबर पे है other source. Sir other source में क्या चेंज है? अदर सोर्स में सिर्फ कोविड नाइनटीन चेंज है। तो मैं कोविड नाइनटीन का अगर मैंने ये करा दिया तो ये तो ऑटोमेटिक कवर हो जाना है, ठीक है ना। बाकी अदर सोर्स में कोई भी चेंज नहीं है। और ये मैं वो चेंजेस आपको बता रहा हूं जो कि आपके एग्जाम से इत, से पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इस बात को समझिएगा आप। क्योंकि हमारे माइंड में ना एक चीज चल रही है कि सर हम किस तरीके से अपना सिलेबस खत्म करें, आप चेंज करवा नहीं रहे, income tax भी पेंडिंग पड़ा हुआ है। income tax अगर जो भी वीडियो अवेलेबल है और इसके अंदर और भी कस्टमाइज मैं कर दूंगा, करवा दूंगा उसको। उसके अंदर आपका 90% मार्क्स से ऊपर का कवरअप है, ये मान के चलिए। और आप देखिए अभी पढ़ रहे हैं तो आप अपने दिमाग में ये तो लेके चलते हैं कि यार पूरा सिलेबस खत्म करना है, लेकिन एक टारगेट नंबर को लीजिए, कितने नंबर लेने हैं। अगर आप इन वीडियो को अच्छे से करते हैं तो 90% से अबव बिल्कुल same as it is paper आना होता है, ठीक है। 10% ऊपर नीचे हो जाता है। तो सबसे पहले आप उसके हिसाब से सारी की सारी तैयारी करेंगे कि आपको पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है या मार्क्स लेने हैं, ठीक है, क्योंकि कम टाइम बचा है उसके हिसाब से बता रहा हूं मैं आपको। आठवें नंबर पे हमारा है सेट ऑफ नो चेंज, कोई भी चेंज नहीं है। नौवें नंबर पे हमारा कैरी फॉरवर्ड, इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं है। दसवें नंबर पे है एग्रीकल्चर इनकम, इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं है। सिर्फ जो चेंजेस थे ना, मैंने ऑलरेडी मैं सर्कल कर देता हूं सर चेंजेस के लिए। अगर मैं चेंजेस की बात करूं तो एक तो यहाँ चेंजेस आ गया, ठीक है, और एक यहाँ चेंजेस आया है और एक यहाँ चेंजेस आया है, ठीक है। इसके बाद सर ग्यारहवें नंबर पे हमारा डिडक्शन, इसके अंदर सिर्फ एक सेक्शन में चेंज आया है, that is eighty C C D two, C C D two. यहाँ पे भी बस एक जगह चेंज आया है, वो मैं बताऊंगा। बाकी सारे सेक्शन जो थे एटी सी, एटी आपका, सी सी डी वन भी सेम है, इनफैक्ट टू में चेंज आया है, या फिर एटी डी हो, एटी डबल डी हो, एटी डी डी बी हो, या फिर एटी ई हो, एटी आई हो, जितने भी सेक्शन थे उसमें कोई बदलाव नहीं है। तो पुरान जो भी वीडियो उसमें डली हुई है उस वीडियो से आप अच्छे से कर सकते हैं, और इसमें से भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा। एग्जाम पैटर्न पे मैं बना दूंगा वीडियो और लेटेस्ट पेपर भी सॉल्व कर दूंगा। तो इसमें बस ये चेंजेस हैं, तो इस पर भी सर्कल लगा देते हैं, ठीक है। आपको चेंजेस का थोड़ा बहुत आप स्केयर हो रहे थे ज़्यादा। ग्यारह के बाद बारह नंबर पे चैप्टर है हमारा, और कौन सा चैप्टर रह गया हमारा? हम्म, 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 हम्म। हाउस प्रॉपर्टी हो गया, कैपिटल गेन हो गया, हेड, बस ऑलमोस्ट इतने ही चैप्टर हैं। एक है इंडिविजुअल असेसमेंट, तो इन सभी को करने के बाद ही आ सकता है। तो मैंने आपको एक श्योरिटी दे दी कि आपके income tax में क्या चेंज है, ठीक है। तो आप अभी जो स्टडी कर रहे हैं ना, किस हिसाब से करना है, अगर आपने अभी तक नहीं करा है और आप अभी करना चाहते हैं तो मैं चैप्टर बता देता हूं, उसके हिसाब से चलिएगा, और जिन बच्चों ने कर लिया है वैसे ही रिवाइज करिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सर सबसे पहला चैप्टर जो आपने पिक करना है दैट इज आप आई एच पी कर लीजिए। आई एच पी क्या है? इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। नहीं तो आ, एक मिनट, जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा मैं वैसे बता देता हूं। सबसे पहले तो आप चैप्टर नंबर वन करिए, दैट इज आपका चैप्टर नंबर वन क्या है? Basic definition.
बेसिक डेफिनेशन, ठीक है। नंबर दो पे आप कर लीजिए रेजिडेंशियल स्टेटस। नंबर तीन पे आपने करना चाहिए इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, यानी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। और नंबर चार पे आपको करना चाहिए डिडक्शन, जो कि हमारा 80C से लेके 80U तक का डिडक्शन होता है। नंबर पांच पे आपको करना चाहिए कैपिटल गेन। आसान आसान चैप्टर सीक्वेंस बता रहा हूं मैं आपको, जो कि जल्दी हो जाएंगे, ठीक है। नंबर पांच के बाद नंबर छह पे आपको करना चाहिए sir set off and carry forward. Number सात पे शायद मैंने एक आगे chapter set off carry forward तो एक ही चैप्टर, ये क्लबिंग ऑफ इनकम है, क्लबिंग, यहाँ थोड़ा एरर हो गया, कोई चेंज नहीं है। इसके बाद करना चाहिए आपको क्लबिंग ऑफ इनकम। फिर नंबर आठ पे आपको सैलरी उठाना चाहिए। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि फिर इजी हो जाएगा आपके लिए थोड़ा ना। आठ के बाद फिर आपको नंबर नौ पे उठाना चाहिए सर पीजीबीपी, लास्ट में उठाएंगे हम पीजीबीपी। तो ये चैप्टर हैं जिन चैप्टर को आपको अच्छे से करके जाना है। सर ऑलमोस्ट सारा ही कवर हो गया, जी हाँ सारा ही कवर है। अब पढ़ना कैसे है, टेन ईयर आपके पास पुरानी होगी, लास्ट ईयर अगर आपने ली है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आप टेन ईयर खरीद लीजिए और टेन ईयर जो मार्केट में मिलेगा आपको अभी टेन ईयर बाय कर लीजिए। आपको मार्केट में सबसे मेन दिक्कत आ रही है कि कोई स्टडी मटेरियल भी नहीं मिल रहा, तो लास्ट ईयर वाला आपको शिवदास पे मिल जाएगा, जिनके पास नहीं है वो कॉल करके वहां से मंगवा सकते हैं। वेबसाइट है शिवदास डॉट इन, या मैं फ़ोन नंबर भी डाला हुआ है आपके, मैं डलवा दूंगा कमेंट के अंदर भी आपके ग्रुप में, कि यहाँ से देख सकते हैं। sol का इंटरनल अभी नहीं होगा, आपको एक बार ना को-, जाके पता करना होगा, या आपका जो पोर्टल है ना, आ, एक मिनट, sol थ्री का इंटरनल नहीं, थ्री में तो इंटरनल था, था ही नहीं आपका। sol में तो आपके समय, आप तो सीबीएसई, सीबीसीएस के स्टूडेंट हो, तो आपका तो इंटरनल था ही नहीं, तो होने का मतलब ही नहीं है।
सर टेन ईयर का पीडीएफ अपलोड, टेन ईयर का पीडीएफ देखो नहीं अवेलेबल हो पाएगा, मैं कहूँगा आप हार्ड कॉपी लीजिए, हार्ड कॉपी से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। मैं बाकी टेन ईयर के मैं कुछ, अ, जैसे अगर डाल भी देता हूँ फायदा नहीं है, आपको हार्ड कॉपी लेना होगा, एक साल की बात है और सौ रुपये से ज़्यादा का टेन ईयर नहीं होगा, वो चीज़ें आपको डिसाइड करना है तीन सौ, क्योंकि समय सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये शिवदास से आपको लेना है सिंपली। तो क्या-क्या चीज़ें चेंजेस है ये चीज़ें मैंने बता दी आपको, पढ़ना इसी सीक्वेंस में है, ठीक है। पेपर करने का क्या पैटर्न होना चाहिए, ई आर आने की क्या वजह थी, तो जो मैं पेपर जो लास्ट ईयर आपके हुए थे वो मैं पूरा पेपर बोर्ड पे सॉल्व कर दूँगा टिल नेक्स्ट संडे, मैं किसी दिन भी कर दूँगा, मंडे ट्यूसडे वाले दिन, और एक एक क्वेश्चंस को मैं प्रॉपर मैनर में सॉल्व करके दिखाऊँगा कि ये ये चीजें आपको करके आना चाहिए, तब आपके पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो अभी आपका फोकस ये नहीं होना चाहिए कि पेपर कैसे देना, अभी आपको ये सारा का सारा सिलेबस रिकॉल करना है, वीडियो से भी देखना है, नोट भी करना है, और नोटिंग नहीं करेंगे तो फायदा नहीं है, एग्जाम से पहले फिर ब्लैंक हो जाएंगे आप, ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा income tax amendment के लिए फिर मैं टिक मार देता हूं, अगर आपको फिर से रिमाइंड करवा देता हूं कि सर amendment जो है, amendment जो बेसिकली मुझे करवाना है एक इस चैप्टर के अंदर है, और जब मैंने आपको अदर सोर्स कराया, अच्छा अदर सोर्स नहीं लिखा मैंने यहाँ, यहाँ नौ से पहले ना नौ नंबर पे आप अदर सोर्स लिख लीजिए, यहाँ नौ नंबर पे आप अदर सोर्स, ठीक है, नौ नंबर पे अदर सोर्स लिख लीजिए, ठीक है। तो लाइव क्लासेस के अंदर ही करा देंगे, जैसे अभी आप जुड़े हुए हो तो अगली क्लास के अंदर हो जाएगा। अब मैं कमेंट एक बार डाउट देगा, सर कोर्स में प्रोग्राम और ऑनर्स का सब सेम है क्या? देखो कोर्स प्रोग्राम और ऑनर्स कोर्स, देखो income tax, अब देखो सिंपल सी बात समझो कि अगर मैं बात करता हूं, आपने पेपर भी देखा कि जो कॉन्सेप्ट है और जो सिलेबस है हंड्रेड परसेंट प्रोग्राम और ऑनर्स का सेम रखा हुआ है। पहले काफी बच्चे कह रहे थे सर हमारे टीचर ने बोला है कि पीजीपीपी नहीं आएगा प्रोग्राम में, वो ऑनर्स के अंदर आता है, लेकिन पीजीपीपी आया आपके प्रोग्राम के अंदर, तो सिलेबस हंड्रेड परसेंट सेम है, कुछ चेंज नहीं है आपका। income tax तो इवन दो जो बच्चा चार्टेड अकाउंटेंट कर रहा होगा उनका भी सिलेबस यही रहता है, जो कोई भी कोर्स कर रहा हो और उसके सब सिलेबस में अगर income tax है तो सिलेबस यही रहने वाला है। बस फर्क ये आ जाता है कि कई बार केस स्टडी आता है और कई बार नहीं आता। हाँ, ऑनर्स वाले बच्चों को केस स्टडी की मैंने उसके अंदर डाला हुआ है, इनफैक्ट केस स्टडी एक बार जरूर पढ़ लेना जो कि उसके अंदर आया हुआ है, जैसे सीला कौशिक का हो गया या फिर राजा बिनॉय कुमार हो गया, कुछ एक केस स्टडी है जो कि बहुत ज़्यादा ऑनर्स वाले बच्चों का एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो वो पढ़ लीजिएगा। और देखते हैं सर टेन ईयर पीडीएफ अपलोड कर दो, टेन ईयर पीडीएफ सर आपने income tax स्टडी मटेरियल के साइड पे है, income tax स्टडी में फ़ोन नंबर ही लिख देता हूँ, तो आप यहाँ से चाहे तो कम्युनिकेट करके कर सकते हैं। मैं लिख देता हूँ फ़ोन नंबर है।
तो काफ़ी बच्चे परेशान हो रहे थे, मैंने सोचा अभी एक बार वीडियो बना दो। और अब बाकी दोनों को लेके चलना है। देखिए मैं नंबर लिख देता हूँ, आप अभी कांटेक्ट करेंगे हो जाएगा उनसे कांटेक्ट। सेवन जीरो तीन फोर सेवन सिक्स थ्री जीरो, ठीक है ना। और ओल्ड टेन ईयर है वहाँ पे, तो ओल्ड टेन ईयर का मतलब कि बस पिछले साल का पेपर इंक्लूड नहीं है, जो कि मैं करा दूँगा आपको, तो वो नया ही टेन ईयर हो गया आपका। amendment कुछ है नहीं तो आपको उसमें कुछ ढूंढना नहीं है, उसमें चार्ट वगैरह बनाया हुआ है तो उसके हिसाब से रिवीजन के लिए आपको ठीक रहेगा। ये नंबर दे दिया, ये गिरीश जी का नंबर है और इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप अपने घर पे डिलीवर करवा सकते हैं। नियर बाय शॉप पे नहीं मिलेगा ये टेन ईयर, मेरा जहाँ तक मुझे नॉलेज है अभी तक, बाकी मंगवा सकते हैं। बाकी कोई बुक भी नहीं है जो आया है, क्योंकि बहुत अ, मानना था कि भाई कम बच्चे हैं तो क्या करें, पब्लिशर ने नहीं बनाया, तो उसके अकॉर्डिंग सारा रहेगा। और इस साल थर्ड सेमेस्टर में income tax है भी नहीं, तो इसलिए बुक बना नहीं है, ठीक है। तो ये सारा का सारा सिनेरियो आपका है income tax का। अब किसी बच्चे का डाउट है तो आप बता दीजिए। सर टेन ईयर में पीजीबीपी क्लास वन एंड टू तक ही क्वेश्चन है टेन ईयर में। हाँ क्लास वन और टू पीजीबीपी मैं चलो मैं दोबारा करा दूँ। आपका एग्जाम कब है एक बार बताओ, मेरे ख्याल जनवरी में है, कितनी तारीख को आप बताइए एक बार एग्जाम, तो मैं पीजीबीपी का पूरा ही मैं कुछ स्ट्रक्चर तैयार करूँ और जो कि आसान हो जाए आपके लिए, दोबारा करा दूँ मैं। बताइए एक बार आपका एग्जाम कब है अनिकेत? थर्ड जैन को। तो नेक्स्ट वीक मैं टाइम ले रहा हूँ क्योंकि इस वीक मुझे एफएम को ख़त्म करना है और, अ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपका सब्जेक्ट और कुछ एक और भी सब्जेक्ट है पीओएम को, मैं उस पर सारा फोकस करूँगा। अगले वीक मैं पूरे income tax पे फोकस कर लूँगा, ठीक है। यानी मैं आपको, अ, श्योरिटी कर देता हूँ पंद्रह तारीख तक, पंद्रह दिसंबर तक आपको income tax में व्हाटएवर जो भी कॉल कर लो, अ, मैं कोशिश करूँगा पूरा का पूरा करा दूँ, ठीक है। बाकी आप अभी सिर्फ और सिर्फ पढ़ने पे फोकस करिए। क्या फोकस करना है पढ़ने पे, कि किस तरीके से आपको लेके सभी चीज़ों को चलना है। आपके पास सब्जेक्ट्स काफ़ी सारे हो जाए हो गए, पाँच वाले भी हैं और तीन वाले भी हैं। पाँच और तीन दोनों में से एक भी पेपर ऐसा नहीं है जिसको सोचो कि आगे हम दे देंगे अगर नहीं हुए। अगर एक भी पेपर में आप फेल होते हो तो आपका एक साल पूरा का पूरा वेस्ट होगा। क्योंकि कुछ बच्चों का मानना है सर हमने तो अभी पेपर दिया नहीं है, ई आर आया है, तो क्या हम एमबीए के फॉर्म नहीं भर सकते? नहीं भर सकते। एमकॉम के फॉर्म नहीं भर सकते? नहीं भर सकते। जब तक सारे पेपर आप क्लियर नहीं कर लेते तो आगे कोई भी आप फॉर्म वगैरह नहीं भर सकते on the basis of graduation, ठीक है ना। तो इस बात का ध्यान रखिए, पढ़िए, आपके कम समय बचा है, सेमेस्टर पाँच के तो पेपर पहले हैं, तीन के भी हैं। अगर जॉब वगैरह कर रहे हैं तो मैं आप सभी को ये बोलना चाहूँगा जॉब वगैरह सारी चीज़ें अभी क्विट कर दीजिए फिलहाल, क्योंकि एक साल की बात है आपके पूरे लाइफ का, ठीक है ना। सर bcom ऑनर्स का फर्स्ट जन को कोई बात नहीं, एक से तीन जन, और मैं पंद्रह दिसंबर आपसे अल्टीमेटम ले रहा हूँ, आपको लाइव सारा जो भी होगा जितने भी होगा मैं बता दूँगा, ठीक है ना। तो और किसी का कोई डाउट, कोई क्वेरी, कुछ पूछना है?